Hello दोस्तों, मेरा नाम है रूपेश कुमार महतो और आपका हमारे यूट्यूब चैनल में welcome है। तो दोस्तों आज हम लोग class eleventh Jharkhand board student के लिए इंग्लिश जो आपका बुक है हॉर्नबिल, इसमें आज हम लोग पोएम नंबर टू यानी सेकंड पोएम को लेकर आ चुके हैं, जिसका नाम है the laburnum top, जिसके राइटर कौन है यानी पोएट टेड ह्यूज। ठीक है, तो इसमें आज हम लोग टोटल थर्टी एम सी क्यू करेंगे, M C Q total thirty M C Q करेंगे और मैं गारंटी देता हूं कि ये थर्टी एम सी क्यू से बाहर एक भी आपका एम सी क्यू इस पोएम से रिलेटेड आपका एग्जाम में नहीं रहेगा। इतना कर लीजिए, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं रहेगा इस पोएम से। उसके बाद धीरे धीरे हम लोग सारा पोएम सारा चैप्टर को भी कवर करेंगे। तो आप वीडियो को कंटिन्यू बने रहिए, यानी वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए और हमारे चैनल पर भी बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले जो भी रिलेटेड वीडियो रहेगा आपको मोबाइल पर नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए समय व्यतीत ना करते हुए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जो क्वेश्चन लिखा है उसको पढ़ते हैं और उसका आंसर आपको बताते चलते हैं। तो लिखा है सबसे पहला क्वेश्चन, देखिए आप लोग भी पढ़िए और मैं इसी वीडियो में आपको याद भी कराता चलूंगा हर एक क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन है कि the poet of the poem the laburnum top, laburnum top ये जो पोएम है इसके पोएट कौन है, इसके पोएट कौन है? तो इसके पोएट है टेड ह्यूज। ठीक है, टेड ह्यूज। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, which trees top has been mentioned in the poem, कि जो पोएम में कौन सा पेड़ का वर्णन किया गया है, तो लेबर्नम ट्री। ठीक है, laburnum tree. Question number three, question number three है आपका कि how does sorry how has the poet describe the laburnum tree top in the beginning of the poem, कि शुरुआत में, पोएम की शुरुआत में जो पोएट है वो लेबर्नम ट्री को किस तरह से, लेबर्नम ट्री का टॉप को किस तरह से वर्णन करते हैं शुरुआत में। तो साइलेंट एंड स्टिल की शुरुआत में जब पोएट उस पेड़ के सामने जाते हैं और उस पेड़ को देखते तो देखते हो कि पेड़ बहुत शांत है, है ना, पेड़ बहुत शांत है, एकदम कोई शाखा नहीं हिल रहा है, इसका कोई पत्ती नहीं हिल रहा है, यानी बिल्कुल शांत और स्टिल है। ठीक है, इस तरह से अभी पोएट उसके पेड़ के सामने इस तरह से गए। अभी पोएट जो है ना, पोएट उस पेड़ के सामने गए, अभी पेड़ के सामने, उतना ड्राइंग मेरा बहुत अच्छा नहीं है, है ना, पेड़ के सामने गए और उस पेड़ को खाली देख रहे, तो देख रहे कि पेड़ बहुत शांत खड़ा है, उसका एक पत्ती एक शाखा तना भी नहीं हिल रहा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए जो भी क्वेश्चन मैं पढ़ूंगा आप दिमाग में खाली क्या करना है, इमेज बनाते चले दिमाग में कि हाँ इस तरह से हो रहा है, कहानी बनाते चले, बस आपका हर एक क्वेश्चन का आंसर याद हो जाए। देखिए the month that has been mention in the poem, ये जो आ, आ, ये जो आपका पोएम है उसमें किस महीने का वर्णन किया गया, यानी किस महीने में पोएट उस पेड़ के पास जाते हैं। तो ये जो महीना वो सितंबर का महीना, सितंबर का। अब जाहिर सी बात है कि कोई पोएट है रात के समय तो पेड़ के पास नहीं जाएगा, यानी दिन के समय गया था, दोपहर के समय, ये भी क्वेश्चन आने वाला है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या बोल रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव बोल रहा है कि what has happened to the leaf, यानी पत्तों के साथ क्या होता है। तो पोएट देखते हैं कि धीरे धीरे जो जो लेबर्नम ट्री जो पेड़ है उसका पत्तियां धीरे धीरे पीला पड़ रहा है, है ना, they are yellowing, वो धीरे धीरे पीले पड़ रहे हैं पेड़ के पत्तियां, लेबर्नम ट्री पेड़ का पत्तियां।
Question number six, the bird that flies to the tree is. अब जो चिड़िया, अब देखिए ये जो पेड़ है, एक पेड़ है, ठीक है, पेड़ है, तो <clears throat> ये पेड़ है, तो जो पोएट देखते हैं पेड़ को, तो पोएट देखते हैं कि कुछ देर बाद अचानक से एक चिड़िया उड़कर आ जाती है पेड़ के पास, एक चिड़िया उड़ के आ जाती है पेड़ के पास, ठीक है, अचानक से, और पेड़ का एकदम शाखा के एकदम एंड में, है ना, एंड में बैठ जाती है आकर के। तो वो कौन सा पक्षी रहती है, वो वो कौन सा पक्षी रहती है, गोल्ड फिंच। उस पक्षी का क्या नाम है, गोल्ड फिंच। आप याद रखिए, ये क्वेश्चन आपका बोर्ड एग्जाम में पक्का आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, question number seven, how does the goldfinch come to the tree, कि कैसे आया, है ना, किस प्रकार से आया। तो विथ the twitching chirrup, चाह चाहते हुए आया, ठीक है, वो जो चिड़िया है गोल्ड फिंच, वो चाह चाहते हुए पेड़ के पास आया। जाहिर सी बात है कि कोई चिड़िया यदि उड़ रहा है और कहीं पर <clears throat> आकर बैठेगा कहीं पेड़ के शाखा पर, तो शांत तो आकर नहीं बैठेगा, वो हमेशा चाह चाहते रहती है, है ना। अब देखिए उस चिड़िया के चहचहाने से क्या होता है, the time of the day describe in the poem. अब जैसा कि मैंने अभी बताया कि दिन के बारे में, यानी आफ्टरनून से रिलेटेड, ठीक है, यानी जो पोएट है वो पेड़ के सामने कब जाते हैं, दोपहर के समय जाता है, ठीक है। शायद पोएट को कुछ प्राकृतिक चीज़ देखना होता है, इसलिए वो लेबर्नम ट्री के पेड़ के पास जाता है, ठीक है, और दोपहर के समय जाता है, रात में नहीं जाता, सुबह भी नहीं जाता, दोपहर के समय जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how does the September sunlight appear. जो सितंबर महीना का सनलाइट है, सूरज का धूप है, वो <clears throat> किस तरह से रहता है, वो येलो रहता है, येलो पीला, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि the laburnum tree top remains <clears throat> till the goldfinch comes. देखिए जब शुरू में क्या बोले, शुरू में पेड़ क्या था, एकदम शांत था, स्थिर रहा, थोड़ा सा भी हलचल, उसका पेड़ का पत्ती भी नहीं हिल रहा है, शाखा भी नहीं हिल रहा है, और जब चिड़िया आई तो पेड़ को डिस्टर्ब कर दिया, है ना। कब, साइलेंट क्वाइट स्टिल, ये जो पेड़ था वो तब तक शांत था, तब तक स्टिल था और साइलेंट था, जब तक कि गोल्डफिंच कम, कि जब चिड़िया जब तक नहीं आई थी तब तक वो जो पेड़ था वो शांत था, जब चिड़िया आ गई तो डिस्टर्ब कर दिया, यानी पेड़ हिलने हुलने लगा, ठीक है। जिस तरह से माना पेड़ जो कवि है है ना, जो आपका टेड ह्यूज है, वो सोच रहे थे, माने उनका कहना है कि ये जो पेड़ है वो मरा हुआ है, थोड़ा सा भी नहीं हिल रहा है, तो जब कोई चीज़ नहीं हिलता तो हम लोग क्या बोलते हैं, मर गया है, है ना। तो जैसे ही आ, ये वो जो चिड़िया आती है तो उसमें जान आ जाता है, ठीक है, हलचल होने लगता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि how does the goldfinch sit at the branch end, कि उस शाखा के अंत में, एंड में वो गोल्डफिंच कैसे बैठती है, किस प्रकार से, तो वो अचानक कहीं से उड़ करके आ जाती है, ठीक है, अचानक से स्टार्ट स्टार्टलमेंट, वो अचानक से आ जाती है और पेड़ के एंड, शाखा के एंड पर आकर बैठ जाती है वो गोल्डफिंच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि the goldfinch is compare to, goldfinch का तुलना किससे किया गया, एक लिजार्ड से किया गया। इसको भी याद रखिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि गोल्डफिंच जो चिड़िया वो किस, उसका कंपेयर यानी उसका तुलना किससे किया गया, एक लिजार्ड से किया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर Thirteen, question number thirteen है आपका कि why is goldfinch compare to a lizard. अब लिजार्ड से उसका तुलना किया गया है तो किस लिए किया गया, क्यों किया गया है? Because she is sleek, ठीक है, ये होगा उसका राइट आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि how is the movement of the goldfinch, कि गोल्डफिंच का मूवमेंट किस प्रकार से था? तो उसका था अलर्ट एंड एब्रुप्ट, बहुत एकदम अलर्ट मतलब बहुत सावधान होकर आया था, मतलब बहुत आ, क्या बोलते हैं, चौकन्ने होकर आया था, अलर्ट होकर, और पेड़ के शाखा के एंड पर जाकर बैठ जाता है, बैठ जाती है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what does thickness means in the poem. Thickness यहाँ पर जो वर्ड यूज किया गया इस पोएम में, तो उसका क्या मतलब है, किस लिए यूज किया हुआ है, तो उसका मतलब क्या? तो थिकनेस का मतलब है कि among the leaves and branches, है ना, लीव्स यानी पत्तियां और ब्रांचेज में। तो देखिए यहाँ पर ये कब किस जगह पर यूज किया गया थिकनेस, जब चिड़िया शाखा के एंड पर अभी बैठी है, है ना, ये पेड़ है और ये शाखा के एंड पर चिड़िया आकर के अभी बैठी है, ठीक है, आकर के बैठी है। अब वो धीरे धीरे क्या होता है, पेड़ के अंदर जाती है चिड़िया, है ना। किस लिए अंदर जाती है? क्योंकि पेड़ के बीच अंदर में एक घोंसला बना हुआ होता है जिसमें उसके कुछ बच्चे रहते हैं, ठीक है, है ना। कितना बच्चा वो पोएम नहीं, पोएम में नहीं बताया है पोएट ने, खाली बताया कि पेड़ के अंदर में घोंसला बना हुआ है जहाँ पर उसके बच्चे हैं, और चिड़िया पहले अभी शाखा पर के एंड पर बैठी थी, अब धीरे धीरे वो अंदर जा रही है। वही अंदर जाना मतलब थिकनेस का बात कर रहा है, वो पेड़ के गहराई में जा रहा है, डीप में जा रहा है। समझ में आ गया थिकनेस का मतलब क्या है यहाँ पर, among the leaves and branches. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्रिलिंग्स आर, ट्रिलिंग्स क्या था, है ना, ट्रिलिंग्स आर, ट्रिलिंग्स है तो ट्रिलिंग्स का मतलब होता है short and high sound, short यानी छोटा सा, है ना, और हाई साउंड थोड़ा सा ऊंचा। अगला देखते हैं, देखिए a machine start up, a machine starts off, तो इसका आंसर होगा आपका all of the above. Chittering, tremor of wings, trillings. जो मशीन है वो स्टार्ट हो जाता है किससे, चिटरिंग से हो जाता है, ट्रेमर ऑफ विंग्स से हो जाता है और ट्रिलिंग से हो जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा all of the above. Next question है कि the whole tree trembles and trills with, जो आपका पूरा ट्री है वो ट्रेम्बल्स एंड ट्रिल्स विथ किससे हो जाता है, the arrival of the goldfinch. जो चिड़िया आती है उससे क्या होता है, वो जो पेड़ है वो पहले शांत रहता है, वो अब हलने हिलने डुलने लगता है, पूरा डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कि it is the engine of her family, उसका परिवार का वो इंजन है। यहाँ पर इट क्या है, it it का मतलब है the laburnum tree, laburnum tree, it का मतलब क्या है यहाँ पर, laburnum tree. Question number nine twenty कि what is the identity sign of the goldfinch, goldfinch का पहचान क्या है, कि कैसे उसके बच्चे उसको पहचानेंगे, उसके बच्चे उनके उसका चेहरा पर जो बैड फेस है, है ना, उसका चेहरा पर थोड़ा धब्बे का निशान है, है ना, तो जो निशान बना हुआ है उससे उसके बच्चे उसको पहचानेंगे। गोल्डफिंच जो माँ है उसको उसके बच्चे कैसे पहचानेंगे, उसके बैड फेस से, तो वही उसका आइडेंटिटी है, वही उसका पहचान है।
गोल्डफिंच का। तो बैड फेस का मतलब क्या? बैड फेस का मतलब है फेस हैविंग स्ट्राइप्स, उसका कुछ चेहरे पर निशान बना हुआ है, है ना। जैसे चिड़िया का आप देखते होंगे कि कलर बना रहता है, कई कलर का रहता है चिड़िया का फेस, है ना, उस तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि what does the phrase the bad face identity mask means, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा वही कि the bird stripe face has become her identity and her symbol of recognition. उसके बच्चे का पहचान का एक ये बन गया, सिंबल बन गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि how can a goldfinch be recognized. वही क्वेश्चन फिर घूम फिर के आ जा रहा है कि कैसे उसके बच्चे उसको पहचानेंगे, बाय हर बैड फेस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the meaning of the word eerie. Eerie का मतलब क्या? ईरी का मतलब होता है स्ट्रेंज, ठीक है, इसको याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the whistle chirp whispering of the goldfinch are, तो इसका आंसर हो जाएगा स्ट्रेंज एंड डेलिकेट, वही है स्ट्रेंज एंड डेलिकेट, ठीक है, जो उसमें अभी स्ट्रेंज देखे ना वही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि the meaning of launches away. Launches away का मतलब है भाग जाना, यानी फ्लाई अवे, वही हुआ उड़ जाना। लॉन्च अवे यानी लॉन्च हो गया दूर, वही हुआ फ्लाई अवे। ये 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 जो वर्ड ये कब यूज किया गया है? जब चिड़िया अपने बच्चों को दाना खिलाती है उसके बाद फिर वो उड़ जाती है, वही यहाँ पर यूज हुआ है लॉन्चेस अवे, फिर से वो उड़ जाती है, फ्लाई अवे। क्लियर है? आगे देखते हैं question number twenty seven, which figure of speech is used in September sunlight. September sunlight, यहाँ पर ये जो वर्ड यूज हुआ है, ये जो वर्ड सितंबर सनलाइट, यहाँ पर यहाँ पर कौन सा आपका फिगर ऑफ स्पीच है? फिगर ऑफ स्पीच मतलब जो मैंने आपको पहले बताया था कि लिटरेरी डिवाइस, लिटरेरी डिवाइस वही एलिट्रेशन। कौन सा आपका speech figure of speech use हुआ है लिटरेरी, कौन सा लिटरेरी डिवाइस यूज हुआ है आपका सितंबर सनलाइट में? एलिट्रेशन। चलिए, और लास्ट दो क्वेश्चन बचा हुआ है कि the infinite means, infinite means यहाँ पर इन्फिनाइट मीन्स, तो ये जो इन्फिनाइट है यहाँ पर इन्फिनाइट का मतलब क्या? इन्फिनाइट का मतलब एंडलेस स्काई, यानी आप लोग देखे होंगे कि आसमान का कभी भी समाप्त नहीं है, है ना, आसमान का कहीं अंत नहीं है, वही है एंडलेस, ठीक है, स्काई। तो यहाँ ये वाला कब यूज हुआ? ये वाला तब यूज हुआ जब चिड़िया जो गोल्डफिंच है वो उड़ करके फिर चली जाती है, फिर अपने बच्चों के लिए दाना खोजने के लिए निकल पड़ती है। तो निकल पड़ती है कहाँ? फिर वो उस खुले आसमान में उड़ जाती है। तो खुले आसमान में जब बात कर रहा था वहीं पर the infinite का यूज किया गया, ठीक है। और लास्ट सेकंड क्वेश्चन है कि सी लॉन्चेस अवे, यहाँ पर ये सेंटेंस में सी का मतलब क्या है? सी यहाँ पर क्या है? सी है the goldfinch, वो जो चिड़िया, वो चिड़िया फिर से उड़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है कि what happened to the laburnum tree after the goldfinch flies away. जब गोल्डफिंच उड़ के फिर चली जाती है, है ना, अपने बच्चों के लिए दाना खोजने, तब फिर से लेबर्नम ट्री का क्या हो जाता है? तो लेबर्नम ट्री जिस तरह पहले था एम्प्टी एंड साइलेंट, वो फिर से एम्प्टी एंड साइलेंट हो जाता है, फिर से फिर से एम्प्टी यानी खाली हो जाता है। उस चिड़िया कहती है अपने बच्चों के लिए कि आप तुम लोग फिर से हल्ला नहीं करना, हम फिर से जब आएंगे दाना लेकर तब तुम लोग चाचा आना, अभी तुम लोग चुप रहो।
ठीक है, तो चिड़िया को चिड़िया भी अपने बच्चों को चुप रहने बोल दिए, जिससे क्या हुआ, वो पेड़ पेड़ पूरी तरह से फिर शांत हो गया। तो इस तरह से पोएट ने यहाँ पर ये बहुत छोटी सी घटना को यहाँ पर वर्णन किया अपने लाइफ का, कि जब वो एक पेड़ के पास जाते हैं और कुछ चीज़ों का नोटिस करते हैं, तो वही अब पोएट है तो हर छोटी छोटी चीज़ों को वो अपने आ, अपने नोटबुक में कविता में उसको बदल देते हैं। ठीक है, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करना है, शेयर करना है अपने दोस्तों में, और चैनल पर अगर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले जो भी वीडियो रहेगा आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। तो बस वही कहना है, फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।